कॉंगरिस के घोशना पत्र को लेकर भारती जंदा पार्टी फिर हमलावर है शुक्रवार को केंद्री ग्रे मंत्री अमित्षा ने राहूल से सवाल किया कि क्या देश शरिया से चलेगा हाली में भारती जंदा पार्टी ने पूर्व प्रधान मंत्री मन्मोहन सिंग के एक वीडियो शेयर किया था जिसे लेकर भाजपने दावा किया है कि देश के संसाधनों पर पहला अधिकार गरीब मुसल्मानों का होना चाहिए केंडरी ग्रे मंत्री अमित्षा ने कहा आज पूरे देश भर में दूसरे चरण का मतदान जारी है लोग भारी संख्या में वोट दे रहे हैं मैंने मतदाताओं से अपील की है कि सुरक्षद देश के लिए समरिद देश के लिए गरीबों के कल्यान के लिए ऐसी पार्टी चुनिये जो अपने वादों पर खरी उत्रे देश भर में मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाने के लिए बहुत उत्सा है मैं राहुल गानी से पूछना चाहूंगा कि यदि आप पर्सनल लौ को आगे बढ़ाएंगे तो क्या ये देश शरिया कानून के आधार पर चलेगा पंथ निर्पेक्ष सम्विधान आप इस देश में चाहते हैं दूसरे चरण का मत्दान पूरे देश भर में चालू है और अब तक का जो रुजान है लोग भारी संख्या में वाट दे रहे हैं सब सब पहले तो मैं मत्दाताओ को अपिल करना चाहूँगा कि सुरक्षित देश के लिए समरूट देश के लिए और गरिबों के कल्यान के लिए ऐसी पार्टी चुनिये जो अपने वादों पर खड़ी रहे हैं देश भर में पूर्वा पस्चीम उत्तर दक्सिन मैं सब दिशाओं में प्रचार करकर फीर से एक बाराज भोपाल आया हूँ देश भर में मोदी जी को तीसरी बार प्रदानमंत्री बनाने के लिए बहुत बड़ा उत्सा है और हर जगह पे वो प्रदसित हो रहा है कॉंग्रेस के घोषना पत्र आने के बाद भारतिय जनता पार्टी के प्रती लोगों का रुजान और बड़ा है क्योंकि कॉंग्रेस ने अपने घोषना पत्र में एपीस्मेंट की उनकी पुरानी आदत को फिर से एक बार रिपीट किया है कॉंग्रेस के घोषना पत्र में पर्सनल लोगों हम आगे बढ़ाएंगे ये बात की है मैं राहूल गांदी जी को पूछना चाहता हूँ पर्सनल लोगों आप आगे बढ़ाएंगे तो क्या ये देश अब सरिया के अधार पर चलेगा किस प्रकार का पंथ निर्पेक्स सम्विधान आप इस देश में चाहते हैं हमारा सम्विधान पंथ निर्पेक्स है देश के कानून धर्म के आधार पर नहीं बन सकते हैं भारतिय जनता पाटी ने अपने गोषना पत्र में स्पष्टकाता के साथ काया है हम इनिफॉर्म सि लोगों के लिए एक ही कानून होगा हमने त्रिपल तलाग समाप्त किया है UCC की सुरुवात की है उसको हम आगे बढ़ाएंगे राहूल गांदी जी परसनल लौ की बात करते हैं वो देश को खंड खंड तोडने की बात है और सरिया के अधार पर क्या देश चलेगा किसी एक ध भारतिय जनता पार्टी का फंबिलीफ है मोदी जीने जो घरिब कल्यान के काम किये है उसके कारण घरिबों में मत्दान का बहुत उत्सा है दलीट आदिवासी पिछड़ा समाज और गाउं के घरिब सभी वर्के गरिब बहुत उत्सा के साथ मोदी जी के लिए बॉटिंग कर रहे हैं और मुझे पुरा भरोसा है कि हम तीसरी बार देश के प्रधान मंत्री की रूप में एक तारीक के बाद नरिंद्र मोदी को देखेंगे इस सब भारतिय जनता पार्टी के कारेकरता और करोड़ों देश्वासियों की भावन है